एलो गाईज इस विशाल सिंह and welcome back to my new video तो गाईज बिना आपका time waste किए आपका आपका बेस्ट के आपका एमें तो लिए तो गामप्र करने वाले हैं तो आज की वीडियो प्रतुर एम क्या दिसक्स करने वाले हैं नेक्सोन के NVC level के बारे में यह Naxon का facelift version है and आज हम discuss करेंगे कि इस कार में अब कितना NVH लेवल रह गया है, कितनी vibration, कितना noise आपको देखने को मिलता है इस new Naxon facelift में तो पहले में सबसे पहले करता हूँ, car start and पर देखते हैं कि कितना vibration और कितना noise हमें फील होता है इस कार okay so let's start the car first and फिर दिखाता हूँ मैं आपको कितना NVH लेवल रहे गया आप इस कार में यह Naxon का new facelift version है पहले car start करते हैं and then देखते हैं क्या NVH लेवल अपका इस कार में आपको देखने को मिलता है पहले music stop करो यार, okay so guys, car अभी start है, idle position पे है, cabin noise आप सुन सकते हो यह cabin noise आ रही है, अब यह बाहर से दिखाता हो आपको की बाहर से कितनी noise है जैसे आप सुन रहे हो, यह noise बाहर से आ रही है कार में, अब बोनेट के पास में जाता हो, mic and then up so, आप जैसे आपको सुनाई दे रहा है, इतनी noise अभी इस कार में बाहर से आ रही है, अभी कार इस स्टार्ट की थी, तो पहले initial थोड़ी जादा नाइस थी, बढ़ कार सार्ट होने के थोड़ी दिर बाद, noise थोड़ी कम हुई है, तो अभी currently इतनी noise आ रही है इस कार से, अभी कि आप आप बूनट उपन करता हूँ, देखते हैं कार के अधर से कितनी noise आ रही है, इस तुबने बूनट उपन कर दी है इसका, अगर आप जैसे देख रहे हो, मैं माइक और पास राता है, तो इतनी noise आ रही है इसके आइडली कोईशन पर, आइडली कोईशन पर अगर से कहाँ, इसकी noise आप जथी का रही है, आप इसकी noise, आप पहले के comparison में कम हुई इसका ynजिन आप जादा केеро T2 के पर आप पर आप में कर पर आपी काели का हनुत, नॐ नौईशन प्रेखने का मिले अगा इसतर कलिन है, पहले की खेनी कार से नौशन के उसकी कम हैं, यह क तो आपको बो noise देखने को मिलेगी ही मिलेगी अब एक काम केटे है अब देखते हैं इसके कितना vibration रहे है तो एक vibration टेस्ट करते हैं इसके लिए ने पास ने काप है इसमें वाटर डालेंगे एद मैं इसके इंजिन में लखके दिखने हूँ कि इंजिन की एंजर से बनट उपन उने के बाद कितना वाइब्रेशन है इस कार में और वही चीज और पिरम कार के अंदर जाके भी चैक करेंगे कि अंदर किसना वाइब्रेशन आपको रिखने को में तो सुपसे पहले मैं इसको रिखने को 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 रिखने आप देखें, शायद यहां से ब्लाप के लिए हैं, जैसे आप देख रहे हो, इतना वाइब्रेशन अभी इसले आपको पील हो रहा है, जो कि अगन्या कंपेर करें, बाक्ती और पारी प्रॉस्ट अंपर पारी, जो प्रॉस्ट आपकी जाधा है, अब जशे देख रहे हो, य जैसे आप देख रहे हो, इसको यहां पर ब्लेस कःता हूं, तो जैसे आप देख रहे हो, minor vibration आपको दिख रहा है थोड़ा बहुत vibration आपको feel हो रहा है यहाँ पे वहीं पे अगर मैं इसको place करूँ dashboard के यहाँ पे तो minimal vibration आपको feel हो रहा है यहाँ पे भी और वहीं बात करूँ gear knob के पास तो यहाँ पे इतना vibration आपको feel नहीं होगा अगर मैं personally भी gear knob टच करके feel करने की try करूँ तो बहुत हलका बहुत minor vibration आपको feel होगा वहीं बात करता हूँ steering की steering में भी ऐसा सच कोई vibration आपको feel नहीं होगा मैं वही बात करता है जितना vibration आपको कार के बाहर और जितना noise आपको कार के बाहर से feel होगा cabin उतना जदा cabin में noise and vibration नहीं है cabin बाहर की comparison में काफी जदा silent है तो cabin के अंदर तो आपको ऐसा feel नहीं होने वाला कि आपको कोई noise and vibration वाला issue cabin के अंदर आपको यह चीश तो at least देखने को नहीं मिलेगी बाहर की बात करूं तो बाहर में यस आपको vibration और noise देखने को मिलेगी इस कार में अभी भी because यार कई वीडियो में बता चुका हूँ 3-cylinder, 4-cylinder में यह differences आपको देखने को मिलेंगी ही मिलेंगे noise and vibration का issue आपको 3-cylinder में देखने को मिलता ही मिलता है तो यह चीज़े अगर कोई बोल रहा है कि Nexon में यह सब चीज़े बिल्कुल खतम हो गई है तो ऐसा नहीं है, थोड़ा बहुत envious level आपको Nexon में अभी भी देखने को मिलेगा तो यार हमारे चैनल में तो जो है वो सामने है ऐसा कुछ fake अब लोग नहीं दिखाते इस चैनल में, जो चीज़ है वो है तो अभी भी थोड़ा बहुत envious level का issue है बट इसके बावजूद भी, कार कापी अच्छी है यह यह मेरी second car है टाटा की I personally feel कि इस segment में अगर यह कार इतनी sale हो रही है तो उसके पीछे जरूर यही reason है कि यह कार चलाने में बहुत बढ़ी है तो जितना आप इस कार को चलाओगे उतना ही आपको यह कार और पसंद आएगी तो यही एक छोड़ी सी वीडियो थी and I hope अगर आपके माइंड में भी यह doubt रहा हो कि Nexon में कितना NVH level है, कितना noise and vibration है तो I hope इस वीडियो के बाद clear हो गया हो चलाने में आपको काफी मज़ा आएगा इस कार में बहुत सारी चीजे हैं जो इस कार में आपको अच्छी मिलेंगी तो इसके बार में एक और वीडियो आएगी कि क्या-क्या चीजे है पॉजिटिव इसकार में तो गाईज अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे तो प्लीज लाइक करना ना भूलिए तो गाईज इस वीडियो में तो इतना ही मैं मिलता हूं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक ले बाई